हम बनाएंगे आटे से gulab jamun, ना ही मिल्क पाउडर और ना ही बेकिंग सोडा, लेकिन टेस्ट में इतना ज़बरदस्त कि कोई नहीं बता सकता है कि आप इसे आटे से बनाए हैं। और बनाना तो इतना आसान है कि आपको जब भी मन करे तो झटपट से बना के रेडी कर सकते हैं। तो चलिए आज की मज़ेदार रेसिपी शुरू करते हैं। वीडियो पसंद आएगी तो वीडियो को लाइक कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। आटे का gulab jamun बनाने के लिए सबसे पहले हम आटे को भूनेंगे। तो भूनने के लिए गैस पे रखेंगे एक पैन और पैन में डालेंगे एक चम्मच के करीब घी। घी का इस्तेमाल आप बिल्कुल भी ज़्यादा मत कीजिएगा। अब मैं इसमें डालूंगी एक कप गेहूं का आटा। ये वही गेहूं का आटा है जिससे हम नॉर्मली घर में रोटियां बनाते हैं। यहाँ एक कप गेहूं का आटा ले ली हूँ। आप सोच रहे होंगे मैं यहाँ दो कप गेहूं का आटा ली हूँ। नहीं, मैं छोटे वाले कप से गेहूं का आटा ली हूँ, इसीलिए मैं यहाँ दो कप गेहूं का आटा इस्तेमाल कर रही हूँ। अगर बड़े वाले कप से डालना आप तो एक कप ये गेहूं का आटा होगा। अगर ग्राम में बोले तो 200 ग्राम के करीब मैं यहाँ गेहूं का आटा इस्तेमाल कर रही हूँ। अब गेहूँ के आटे को हमें बिल्कुल अच्छे तरीके से भुनना होगा। तो भुनने के लिए गैस का फ्लेम एकदम लो रखें और लो फ्लेम पे इसे आठ से दस मिनट के लिए अच्छे तरीके से भुनेंगे। तो देखिए मैं आठ से दस मिनट हो चुका है और बिल्कुल अच्छे तरीके से आटे को मैं भून चुकी हूँ। भुनने के बाद इसमें से बहुत अच्छी सी खुशबू आने लगती है और इसका कलर एकदम हल्का सा चेंज हो जाता है। तो आप समझ जाइएगा कि आटा बिल्कुल अच्छे तरीके से भुन चुका है। अब गैस को बंद कर देंगे और भुने हुए आटे को हम एक थाली में निकाल लेंगे। भुने हुए आटे को हम थाली में फैला देंगे ताकि ये थोड़ा सा ठंडा हो जाए। जब ये थोड़ा सा ठंडा हो जाएगा यानी कि हाथ के सहने लायक हो जाएगा, तब मैं इसमें डालूंगी एक चम्मच के करीब घी। और घी डालने के बाद घी बिल्कुल भी ज़्यादा नहीं डालिएगा, बस एक चम्मच ही काफ़ी है। घी डालने के बाद अब मैं इसमें डालूँ एक चम्मच के करीब घर की मलाई। मलाई डालने से ये इसका टेस्ट भी बढ़ जाता है और खाने में भी ये थोड़ा सा अच्छा लगता है। अब मैं इसमें डाल दी हूँ फ्लेवर के लिए इलायची का पाउडर। और इलायची का पाउडर डालने के बाद इसी तरीके से हम सबसे पहले इसे मिक्स करेंगे। अच्छे तरीके से मिक्स करें। देखिए कितना अच्छे तरीके से ये बन रहा है, यानी कि घी हम बिल्कुल अच्छे तरीके से डाल चुके हैं। अब मैं इसमें डालूंगी दूध। तो दूध से ही आप इस आटे को गूँथिएगा, पानी का इस्तेमाल बिल्कुल भी मत कीजिएगा। तो देखिए मैं जिस कप से गेहूं का आटा ली हूँ उसी कप से मैं यहाँ एक कप के करीब दूध ली हूँ। और दूध बिल्कुल रूम टेम्परेचर का है, ना ही गर्म और ना ही ठंडा। अच्छे तरीके से दूध डालते हुए हम इसको अच्छे तरीके से गूँथेंगे। में आप पूरा दूध ना डालें, थोड़ा थोड़ा सा दूध डालते जाएं और इसको अच्छे तरीके से गूँथते जाएं। एक कप गेहूं के आटे के लिए मुझे आधा कप दूध लग चुका है, यानी कि जिस कप से मैं यहाँ दूध ली हूँ बिल्कुल ये दूध ख़त्म हो चुका है और एक आधा कप दो चम्मच के करीब मुझे यहाँ दूध लगा है। और दूध को डालने के बाद अच्छे तरीके से आप इस आटे को गूँथिएगा। जितना अच्छे तरीके से आप इस आटे को गूँथिएगा gulab jamun उतना ही अच्छा बनेगा। सबसे मेन काम यही है कि जितना अच्छे तरीके से हो सके उतना अच्छे तरीके से आप आटे को गूँथिएगा। आटा हमारा एकदम सॉफ्ट होना चाहिए। जिस तरीके से हम बिल्कुल अच्छे तरीके से आप लगाना पसंद करो उस तरीके से जितना देर हो सके उतना देर लगाओ, लेकिन गूँथे हुए आटे को मतलब गेहूं के आटे को बिल्कुल अच्छे तरीके से आपको गूँथना है। करीबन तीन मिनट के करीब हो चुका है और आटा मैं अभी इतना ही गूँथी हूँ। अब ये आटा हाथ में चिपक रहा है तो इस स्टेज पे मैं इसमें एक चम्मच के करीब घी और डालूंगी। अब घी का काम ख़त्म हो चुका है, इसके बाद हम बिल्कुल भी घी का इस्तेमाल नहीं करेंगे। और देखिए आटे को मैं कितना चिकना गूँथ के तैयार की हूँ, आपको भी बिल्कुल इतना ही चिकना गूँथना है। बस मेहनत इसी में है, जितना अच्छे तरीके से आप आटे को गूँथिएगा gulab jamun उतना ही अच्छा बनेगा। अब एक अच्छे से कटोरी से इसे हम ढक देंगे ताकि ये बिल्कुल भी ड्राई नहीं हो और इसे पाँच मिनट के लिए रेस्ट पर रखेंगे। तब तक हम चाशनी बना के रेडी करते हैं। चाशनी बनाने के लिए मैं यहाँ एक कटोरी चीनी का इस्तेमाल कर रही हूँ। अगर वज़न में बोले तो 350 ग्राम में करीब मैं यहाँ चीनी डाल रही हूँ। जितना चीनी उतना ही मैं यहाँ पानी डालूँगी। अगर आप जिस जिस भी कटोरी से आप चीनी नाप रहे हैं उस कटोरी से आप जितना चीनी होगा उतना ही आप इसमें पानी डालिएगा। फ्लेवर के लिए दो से तीन कुटी हुई हरी इलायची डाल दूँगी और चीनी को अच्छे तरीके से घुलने देंगे। अब देखिए चाशनी में उबाल आ चुका है तो मैं यहाँ एक ड्रॉप के करीब फूड कलर इस्तेमाल कर रही हूँ। अगर आपको नहीं कलर डालना है तो बिल्कुल आप इसे स्किप कर सकते हैं। एक बार जब चाशनी उबल जाए तो हाई फ्लेम पे इस चाशनी को करीबन आप तीन से चार मिनट के लिए पकने दीजिएगा। बिल्कुल भी आपको चाशनी बनाने बनाने में प्रॉब्लम नहीं होगा। जब चाशनी उबल जाए तो घड़ी देख के आपको तीन से चार मिनट के लिए चाशनी को अच्छे तरीके से पका लेना है। अगर आपको चाशनी समझ में नहीं आता है कि चाशनी कैसे बनाया जाता है तो एक बार इस तरीके से चाशनी बनाकर ट्राई कीजिएगा, बिल्कुल भी आपका चाशनी ख़राब नहीं होने वाला है। देखिए मैं इसे हाई फ्लेम पे करीबन तीन से चार मिनट के लिए चाशनी को अच्छे तरीके से पका ली हूँ। अब देखिए अगर इससे नहीं समझ में आए तो हाथ में थोड़ा सा इस तरीके से लगा के देखिएगा, जिस तरीके से आप तेल तेल लगाते हैं हाथों में बिल्कुल उसी तरीके से आपको ये चाशनी नज़र आएगा। अब हम गैस को बंद कर देंगे और चाशनी को ढक के रख देंगे ताकि चाशनी ठंडा नहीं हो। चाशनी हमारा बन के तैयार हो चुका है। अब आटे को एक बार चेक करते हैं तो देखिए आटा बिल्कुल अच्छे तरीके से बिल्कुल भी ये ड्राई नहीं हुआ है। तो कुछ नहीं करना है, अब आटे को हम थोड़ा सा मसल लेंगे, बिल्कुल ज़्यादा नहीं मसलना, एकदम थोड़ा सा मसल लेंगे। और जिस तरीके से जितना बड़ा छोटा आपको gulab jamun बनाना है उस हिसाब से आप यहाँ लोई बनाएं। जिस तरीके से हम gulab jamun का बॉल्स बनाते हैं, बिल्कुल क्रैक नहीं आना चाहिए किसी अलग के, मतलब बिल्कुल क्रैक ही नहीं आना चाहिए, उसी तरीके से आप यहाँ बॉल्स बना के तैयार करेंगे। मैं कितने अच्छे तरीके से बॉल्स बना ली हूँ। एक कप गेहूं के आटे से अगर मीडियम साइज़ के आप gulab jamun बना रहे हैं तो पंद्रह gulab jamun आसानी से बन जाएगा। तो देखिए मैं सभी इसी तरीके से बॉल्स बना के रेडी कर ली हूँ। अब चलिए इसे फ्राई करते हैं। फ्राई करने के लिए गैस पे रखेंगे तेल और तेल एकदम हल्का गर्म होना चाहिए। देखिए जब एक बॉल्स को मैं इसमें डाली हूँ, हल्के हल्के से बबल्स आ रहे हैं। इतना ही आप तेल का टेम्परेचर गर्म रखिएगा, इससे ज़्यादा नहीं गर्म रखना है और ना ही इससे ज़्यादा आपको ठंडा रखना है। तो एक बार में जितने भी कढ़ाई में बॉल्स आए आप डाल दीजिएगा। मैं यहाँ पंद्रह का पंद्रह बॉल्स एक ही बार में डाल दी हूँ। अब गैस का फ्लेम मीडियम और या फिर लो रखिएगा और लो फ्लेम पे इसे अच्छे तरीके से हम पकने देंगे। आप तुरंत ही इसमें करछी मत लगाइएगा। इसी तरीके से कढ़ाई को थोड़ा सा हिलाते डोलाते हम इसे आधे मतलब अच्छे तरीके से फ्राई करेंगे। तो देखिए अगर आपको इसमें करछी या आप चाहते हैं कि इसमें बिल्कुल भी क्रैक ना आए तो चम्मच ले लीजिएगा और चम्मच का जो पिछला वाला हिस्सा होता है उसी से आप gulab jamun को अलट पलट कीजिएगा। बिल्कुल भी इसमें बड़ी करछी मत लगाइएगा। देखिए मैं इस इसे कब तक चम्मच से ही पका रही हूँ, जब तक इसका ऊपर का पूरा एरिया ड्राई नहीं हो जाएगा तब तक मैं इसे चम्मच से ही उलट पुलट कर रही हूँ। देखिए जब इसका इतना कलर आ चुका है तब जाकर मैं इसमें करछी लगाई हूँ और बिल्कुल भी कहीं से आपको क्रैक इसमें नहीं दिखेगा। एक दो है जो, जो, जो मैं बॉल्स बनाते समय ही क्रैक आया हुआ है, लेकिन इसे फ्राई करते समय बिल्कुल भी कहीं से ये नहीं फटा है। मुझे gulab jamun को फ्राई करते हुए करीबन पाँच मिनट हो चुका है और इनका कितना अच्छा सा कलर आ चुका है, एकदम gulab jamun का कलर आ गया है। तो अब हम इसे निकालेंगे और इसे डायरेक्ट हम चाशनी में डाल देंगे। तो गरम गरम gulab jamun को निकालिए और गरम गरम चाशनी में डाल दीजिए।
सभी gulab jamun को मैं निकाल के चाशनी में डाल दी हूँ और गैस को ऑन कर देना है। और ऑन करने के बाद इसे हम चाशनी में पकाएंगे करीबन दो मिनट के लिए, क्योंकि हम इसमें ना ही कोई बेकिंग पाउडर इस्तेमाल किए हैं और ना ही खाने वाला सोडा इस्तेमाल किए हैं, इसीलिए इसके अंदर चाशनी जाने में थोड़ा सा प्रॉब्लम होता है। लेकिन जब इसे आप दो मिनट के लिए चाशनी में इसी तरीके से पकाइएगा तो कोई दिक्कत नहीं होगा। तो देखिए हाई फ्लेम पे या फिर मीडियम फ्लेम पे इसे दो मिनट के लिए चाशनी में अच्छे तरीके से पका लीजिए और जब ये पक जाए, घड़ी देखे बस दो मिनट के लिए, तो हम इसे ढक के छोड़ देंगे करीबन दो से तीन घंटे के लिए, ताकि इसके अंदर बिल्कुल अच्छे तरीके से चाशनी जा सके। तो दो से तीन घंटे के लिए इसे बिल्कुल इसी तरीके से ढक के छोड़ दीजिएगा। तीन ही घंटे में इनके अंदर इतने चाशनी जा चुके हैं क्योंकि आपको यकीन ही नहीं होगा कि आपने इसे गेहूं के आटे से बनाया है। तो चलिए दो से तीन घंटे के बाद मिलते हैं। तो देखिए मैं इसे तीन घंटे के बाद दिखा रही हूँ। देखिए पहले से चाशनी कितना कम हो चुका है और gulab jamun बिल्कुल अच्छे तरीके से इसके अंदर चाशनी जा चुका है। देखिए मैं इसमें कुछ भी इस्तेमाल नहीं की हूँ, ना ही मिल्क पाउडर, ना ही बेकिंग पाउडर, ना ही बेकिंग सोडा, फिर भी ये इतना अच्छा बना हुआ है। तो देखिए मैं इसमें एक काट के भी दिखा देती हूँ कितना सॉफ्ट बनेगा और कितना इसके अंदर चाशनी जा चुका है। तो रेसिपी कैसी लगी प्लीज़ कमेंट में बताइएगा। अच्छी लगी हो तो मेरे वीडियो को लाइक कीजिएगा, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और कमेंट में बताइएगा कि आपको रेसिपी कैसी लगी। और इस तरीके से आप भी बना सकते हैं गेहूं के आटे से gulab jamun, जो कि टेस्ट में इतना ज़बरदस्त होगा कि किसी को भी पता नहीं चलेगा कि आप इसे गेहूं के आटे से बनाए हैं। अगर स्वादिष्ट बनाना है तो थोड़ा सा इसमें मिल्क पाउडर भी डाल दीजिएगा, इसका टेस्ट और बढ़ जाता है। तो चलिए आप भी बनाइए और इंजॉय।